कि सामने हमारा परिवर्कन पत्र रखेंगे उस परिवर्कन पत्र की जब आप इमेज ले लें फिर उसके बार नेद्राग्ट के बख्ष एक एक तरके आपसे तमानों चीजे के हैंगे आप इस चुनाव में इन मत्रों को आगे लेकाई है इन मत्रों को नहीं जो आसमानी है जो समीन जो भुड़नों के हैं उस तर बात हो मैं अग्रह करूंगा हमारे तमाम नीता मेरा वलगा इस सब एक साथ ख़रया होगा के किसको डिस्वेक करें अच्छा कर साथ ज़्क ञारि में दो जो जो हमारा विश्र है जो प्याण का विश्र है कि पर बाद दो और किसी विश्र में दो सबी हमारे पत्रकार यह एलेक्ट्रोनिक प्रेंट और इसे हमारे यूट्यूबर्स पोर्टिल मीडिया के साथ ही है आज जैसा मनोज जाजी ने बताया कि सुबह सुबह आज हम लोगों ने परिवत्तन पत्र हम लोगों ने रिलीस किया है यानि 24 में 24 जन वचन हम लोग लेकर के आए हैं और जो 24 जन वचन है यह हमारा कमिट्मेंट है रन है जिस चीज को जिस जिविवारी को हम लोग पूरा करें और बहुत ही महत्तून बाते हैं इसमें जिससे बिहार देश के हमारी जनता कब भला कैसे हो बिहार की तरकी कैसे हो विकास कैसे और हम लोग जब कोई बात कहते हैं तो उसको करके दिखाते हैं हम लोगोंने 20 में जो जो मुद्दे लाए उस सारे मुद्द को 17 महिने में हम लोगो कोशिश रही कि सारे मुद्दे को हम लोग पूरा करें हाला कि दो-चार सीट से हम लोग कम रहेंगे कि सब्सक्राइब लेकिन जब भी 17 महिने हमको मौका मिला जिस परस्तिती में जो हमारा कमिट्मेंट था प्रन था उसको हम लोगोंने पूरा देखेंगे 17 महिने में जो देश में कहीं नहीं हुआ था दो-चार चीजे वह हम लोग ने बिहार पे 17 महिने में करके दिखाए पांच लाख नौकरी सरकारी नौकरी हम लोग ने पिया कि देश में किसी भी राज में इतने बड़े पैमाने पे किसी को नौकरे ने पिया हम लोगों ने जाती अधारित गंदा कराया और आलक्षन की सीवाएं जो है 75 परसेंट हम लोगों ने किया था कि 2020 में आप लोगों को भी पता होगा कि हमने कहा था कि तमिल्नाडू के तर्स पर हम लोग आरक्षन की सीवाएं मिहाद में बढ़ाएं उसको भी कि हम लोगों ने आई-टी पॉलिसी तूरिजम पॉलिसी खेल ली ती यह भी प्रॉमिस किया था कि जो पढ़ेंगे उसको त प्रॉमिस और हम लोगों ने उस दीति को भी लाकर कि जो है लगबग के घंतर भांतर शिराडियों को नौक्रिया की और हाइस रांच था भी एश्पी लेवलिक तो इस टाम को भी हम लोगों ने पूरा किया और आप लोग सब लोग समझ रहे हैं कि यह चुनाओं है विहार की जनता भी उबीद करती है हम लोगों से कि भाई दो हजार 24 के चुनाओं में हम बिहार की जनता के लिए क्या कमिश्मेंट है क्या नया लाग है तो आज परिवत्तन पत्र के जरीए 24 जनवचन यानि 24 का चुनाओं और 24 जनवचन अब लोग लाएं डीटेल्स और सारी बातें आप लोगों को देल दी जाएगी लेकिन जो हो वो हम आप लोगों की समझ रखना चाहेँ जन्मत चंता अगर हमको ताकर देती हैं अगर हमारी इंदिया अलाइंस की सरकार बनेगे तो देश भर में एक करोड नौजवानों को नौकरी है सरकारी नौकरी हम लोग देने का काम करें एक करोर नौकरी पूरे देश पूरे देश में 30 लाख नौकरियां रिक्त पड़ी हैं उसको तो भड़ेंगे ही भड़ेंगे लेकिन 70 लाख नौकरी का जो है पदों का हम लोग स्रिजन करेंगे या आप लोग जानते हैं नौकरी बेरोजगारी सबसे बड़ा हम लोगों का दुश्मन है आज भाजपा की लोग से कोई संब करते हैं कि दो करोर हर साल उन्हें नौकरी का वादा किया था लेकिन हम लोग सच्चे लोग हैं जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं तो पूरे देश पर में एक करोड लोगों को हम लोग जो है सरकारी नौकरी देने का काम करें दो तारीक जो है वो रजब दो डेट याद कर लिए देश में 15 अगस्त आने वाला जो 15 अगस्त है आपको बेरोजगारी से अजादी मिलना शुरू हो जाएगा आने वाला जो समय हमारा देश अजाद हुआ था जिस तारीकों हम लोगों का प्रण है कि हम लोग 15 अगस्त से बेरोजगारी से अजादी हम लोग लाए यानि सरकार आएगी तो 15 अगस्त से हम लोग जो है नौकरी की प्रक्रिया शुरू कर देगा दूसरा तारीक हम लोग ध्यान से रखेगा जो आने वाला रक्षा बंदन है गरीब परिवार की बेहनों को हम लोग प्रते एक वर्ष में एक लाख रुपे का सहायता हम लोग देदे का खाम करेंगे जो रक्षा बंदन आएगा उसी दिन से हमारी बेहनों को जो गरीब परिवार में हर एक साल एक लाख रुपे का हम लोग जो है सहायता देंगे और आप लोगों के समझ हम बताना चाहेंगे तीसरा कि पांच सो रुपे में गैस सिलिंडर का भाव जो है कर दिया जाए आज जो है बारा सो पंदरा सो बिलता है अगर हम लोगों की सरकार बनेगी तो इसको महेंगाई जो चरम सीवा पर है महेंगाई को कम कर देके पांच सो रुपे में गैस सिलिंडर जो है उस चीज़ को हम लोग कर देंगे पुरानी पेंशन योजना OPS को हम लोग लागू करेंगे और सबसे महतपून बिहार को विशेष राज का दरजा हम लोग दिलाएंगे बिहार को विशेष राज का दरजा दिलाएंगे अगला पॉइंट यह भी बिहार के लिए बहुत ही महतपून है हमारी सरकार बनेगी तो बिहार ने स्पेशल पैकेज अलग से हम लोग देंगे तो इमोदी जी वाला नहीं कि बंगार से यूपी तक गैस लाइन पाइप लाइन जाना जो विहार का भाग है उसका पाट जोड दिये अब बोल देगी टाकिन में आगे नए डेडिकेटेड इस्पेशल पैकेज विहार को हम लोग देने का काम करेंगे एक लाग साथ हजार करोड का एक लाग साथ हजार करोड कर अगर लोग सबात्षेत्र वाइज इसको अगर हम बाटेंगे तो प्रते एक लोग सबात्षेत्र में चार हजार करोड रुपे हम लोग हर लोग सबात्षेत्र में देंगे सबसे महेंगा है पुरी देश बहुत महेंगा है बिहार के जितना महेंगा बिजली और कहीं नहीं मिलता है तो हम लोगों की शरकार बनेगी तो 200 यूनित फ्री बिजली हम लोग बिहार की जन्ता को उपलब कराने का काम करें और फसलों का दस फसलों का नित्तम समथन मून MSP जो है हम लोग दिलाएंगे स्वामी नाथाली जी के जी रुपोर्ट है जो सिफारिशे हैं उसको हम लोग पुरे देश बड़ में लागू करेंगे और यह भी बहुत ही महत्वपून बात है हम जगह जगह जा रहे हैं नौजवान बहुत परिशान है अग्दी वीडियों चाहसे ना पेंशन मिलेगा ना ग्राचिती मिलेगी ना कैंटीन की सुविधा मिलेगी ना शहीत का गर्जा मिलेगा चार साल के बाद जो है उनको हटा दिया जाए तो हमारी अगर सर्कार बढ़ेगी तो जो चार वर्षिया अग्दी मीर योजना है इसको हम लोग बंद करेंगे और ड्यूटी के दवरान शहीद अद्द सैनिक बलो जैसे CRPF ITBP SSB CISF इत्यादी के जवानों को शहीद का दर्जा दिया जाएगा तो बहुत ही महत्पूर्ण बात है पैरा मिलिट्री फोर्ष जित्रे है उन्हों की लंबे अर्शे से दिमांड रही है कि भाई यूटी के दौरान अगर शहीद होता है हमारा जवान तो उनको शहीद का दर्जा नहीं दिया गया है तो हम लोग उन सारे पैरा मिलिट्री फोर्ष जित्रे हैं देजबन में उनको शहीद का दर्जा देंगे और चार्वर्शियर अगनी वीर जो योजना इन्हों ने लाया है इसको समाप्त करेंगे और जैसे बहाली निकलती थी वैसी ही बहाली हम लोग मितलवाएंगे विहार में अच्छी कनेक्टिविटी हो उसके लिए पांच नए एरपोर्ट हम लोग बनवाएंगे पूर्णिया में भागल पूर में मुजफर पूर में गुपाल गन्ज में और रक्सोल में ताकि अच्छी कनेक्टिविटी जो है हम लोगों को दे सके एरपोर्ट बनेगा तो शेथ जो है विक्सित हो आगे बनेगा इसमें पांच नाम हम बता दें पर से पूर्णिया भागल पूर मुजफर पूर गुपाल गन्ज और रक्सोल में नए अएरपोर्ट का निर्मान कराया जाएगा अगला पॉइंट मंडल कविशन के बाकी बचे जितने शिफारिशे हैं उसको हम लोग लावी करेंगे और यहीं नहीं हम लोग ने जातिया धारिद गन्दा कराया जातिया धारिद गन्दा तो कराया तो साथ में हम लोग उने औरक्षन की सीमा को बढ़ाया पचतर पर स्थे आज बने ही चाचा जी उदर चले गए हो लेकिन इस बातों को भूल डाते हैं सचिवाले में सभी उनके मंत्रियों के साथ अमनी डिप्टी सियंते अब लोग इने प्रेस कॉल्टेंस किया था और भारत सरकार को कैमिनिट ने पारिश भी की थी कि भाई जो आरक्षन की सीवा हम लोग उने बढ़ाया है भी आग में देश्माती पिछड़ा को बढ़ा है स्वार्ण जाती भाईयों के जो गरीब भाई है उनका दस परसेंट जो था हूँ और रहे गया है कि पिछड़ों का दलितों का दिवासी भाईयों का जानी करने होगा सरकार में लेकिन अभी भी सेडियूल नाइन का जिक्रें नहीं किया हुआ है और आप देखिएगा इसी वज़ा से कोई भी कोट चलागा है और इसी देरी के कारत जान मूझ के विलम किया गया भाजपा के द्वारा ताकि कोई ना कोई ये पीछे से कोट में में करके इस आरक्षण के सिमा को खतम करने है तो हमारी सरकार बनेगी तो जो आरक्षण जो हम लोगों ने बढ़ाया है उसको शेडियूल नाइन में हम लोग करेगे विहार में और दोगी करण को बढ़ावा भी पिया जाएगा और स्वास्त का अधिकार जो है पुरे देश मे उसको हम लोग लागू करेंगे ताकि फ्री में स्वास्त शुर्धा सभी लोगों को उपलब दो तो ये ऐसे तो 24 वचन है जन वचन इसमें आप लोगों को हम बटवा दें मिलें लेकिन जो प्रमुक बाते थी इन में से हम सब्जे कि आप लोगों के समच इस बातों को रख कि तो आप समझ सकते हैं कि पंदरा अगस से बेरोजगारी से अजादी हम लोग लेकर के आए रक्षा बंदन में गड़ी बहनों को हम लोग प्रतेक एक वर्ष एक एक लाक रुपया हम लोग देंगे दो सौफ यूनिट फ्री बिजली हम लोग देंगे तो ये सारा काम हम ल आप एक बात संजीए कांग्रेस के लोगों ने अपना भोष्णा पत्र जारी किया और आज हम लोगों ने अपना परिवर्टन पत्र जो है वो आप लोगों के समझ रखता है कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि 30 लाग नौकरिया भी रही है मेरा माला अच्छी बात है लेकिन इसको हम लोग और मजबूती के साथ सत्तर लाग पद सेज़ज़ों किया जा सकता है कैसे यह बड़ा सवाल होगा पिछले बार भी लोग कहते थे हमारे चाचा कहां से लाएगा दस लाग देश बढ़के जितने अर्थ शास्त्री थे कहते थे कहां से आएगा पैसा कैसे होगा तो सत्रा मेरे में पांश लाग नौकरिया कैसे देंगी है पैली बार अमारे चाचा तो के दरबाब के पच्छ प्रश लाएगा और आज तो कहते हैं कि हमें ने किया अच्छी बात है आप डिक्रित है तो कह सकते हैं लेकिन सबसे पहली बार तो मेरे मूझ से सुने तो 30 लाग जो कॉंगरिस ने किया है वह केवल भिक्पने है और जब हम लोगों ने बिहान भी किया था तो सारे 4 लाग पदे दिख थी सारे 4 लाग तो हम लोगों ने पूरा रिसर्च करके यह किया है कि हर्ण साल जो है बहुत लोग रिटायर बते हैं और और चुलिजे दस सालों मोधी जी ले रेल्वे हुए या सेना हो सबसे जाधा जो बाहलिया निकलती थी इस बाद दस साल में कितना बाली निकलती तो हम लोग दिल्ली में मैंटर्स करता है नंबर अगर नंबर जनता हमको ताकर देगी वही तो कह रहा है कि अरे अगर हमार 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 हमारे को चौबीस सीथ पर हम लोग चुनाव लगते हैं तो पचीश एंपी हमारे जीत के जाएंगे तो हम लोग काम करेंगे कि यूपीए वन में अब लोगों ने करके दिखाया है सेकेंड लाजेस पार्टी थी 2004 में राश्ची जन्ता कर्व कॉंग्रेस पार्टी के बाद और प्रधान मत्री बराने में हम लोगों की सहरती रही तब जाकर के मन मुहां सेंग जी प्रधान मत्री लोगों ने घुश् अब लोग तो चाहते नोक्रें में राहूल गांदी जी भी कह रहे हैं हर जगा तो हम लोग तो राहूल जी की बात को ही आगे बढ़ाने का काम करते हैं उनकी हाथ तो ही हम लोग बजबूत करते हैं कि अधिकार है हर पॉलिटिकल हर पॉलिटिकल पार्टी को अपनी बात को रखने का अधिकार है हमारे एंपी जीन के जाए है तो क्या करें इन्ही अजेंडों पर काम करेंगे हमें पूरा विश्वा से भाई पत्रकार जाएं कि हमारी सरकार बने जानी है तो उसकी चिंता अपना करें हम सरकार के पार्ट होंगे तो इस काम को करेंगे रभाई डिप्टी सी अमीना थे हां कोच्छा मुक्ष मंत्री कि ये ना है को शारा मांदेव आगं मारी का हो पैलनी मरकस का हो टोरा सेवक का हो विखास मृत्र का हो सब के मांदेव को बढ़ाएं कि नहीं बढ़ाएं जा करेंगे मेरा प्त्र पड हैं आज जो जो कहे हैं उसका काम देखिए हुआ के लिए वो हमारी जिम्यवारी है हम लोग करें देश भर में हैं अले भाई देश का चुनाओ है तो देश भर में हम लोग बिल्ली तर्ड जो करें भाई कई जुगे अलग अलग है लेकिन स्पेसिफिकली जो है कई जए भोक सकता है कि घय अलग हुसाथ से च्पी एक बिल्की का दर्ड पुर्य देश में लागु नहीं है लेकिं भीहार में इते आधाल क्को दो सो अ हम लोग जो है बिल्ली दर और जो हम लोग कर दो चालागी जावी जे जो पोग जो